हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सब लोग। मैं हूं आशीष और आप देख रहे हैं BIOLOGY WALA। तो जो कि हमारी सीरीज चल रही है NEET 2023 के लिए biology के तमाम जो सिलेबस है उसके रिवीजन की, जिसको हम 15 मार्च तक हमने सोचा है कवर कर देंगे पूरा पूरी तरह से। तो उसको हम NCERT से आपको कवर करा रहे हैं, ऐसा जैसा किसी ने नहीं कराया होगा। एक एक सवाल, एक एक क्वेश्चन जो आपको NEET में मिलेगा, कहाँ से पेपर पूछा जाता है, क्या पेपर में आता है, वो मैं आपको बताऊंगा। और जो कॉन्सेप्चुअल क्लैरिटी जहाँ जहाँ आवश्यकता पड़ेगी वहाँ वहाँ कॉन्सेप्चुअल चीज़ों को समझाता हुआ मैं आपको चलूँगा। तो आप बने रहना इस चैनल के साथ में, ज़रूर सब्सक्राइब कर देना और अपने दोस्तों दोस्तों को शेयर कर देना, क्योंकि यार किसी का फ़ायदा होगा तो आपको भी मतलब फ़ायदा ही मिलेगा। फाइनली ये बात है, अगर आप किसी को बताओगे, और ये गारंटी की बात है कि आप यहाँ से पढ़ोगे तो आपको आएगा, ये गारंटी है। मतलब आप किसी से पढ़े हो, कुछ पढ़े हो, लोग आपको कुछ भी चैनल चलाने के लिए अपना कुछ भी पढ़ाते रहें, बताते रहें, वो एक अलग बात है, लेकिन पूरा कोर्स लाइन से नहीं पढ़ाएगा कोई भी। तो मैं पूरा कोर्स आपको लाइन से पढ़ाऊंगा, एक एक बात कवर कराने वाला हूँ। तो जबकि हम जैसे कि हमने इलेवेंथ क्लास का पहला चैप्टर पूरा कर लिया है, नहीं तो नहीं देखा है तो आप डिस्क्रिप्शन में प्लेलिस्ट का लिंक डाल दूंगा, वहाँ से देख लें। और साथ ही साथ मैं आपको आज ट्वेल्थ क्लास का जो फर्स्ट चैप्टर है वहाँ से शुरू करने वाला हूँ। इसके साथ ही आपको ट्वेल्थ इलेवेंथ की एक और वीडियो मिल जाएगी, वो भी देखते रहना साथ में, ठीक है। तो चलिए करते हैं शुरू चैप्टर वन, जो कि हमारा ज़्यादा इंपॉर्टेंट बातें नहीं है इसमें, पर फिर भी NEET है तो NEET कहीं से भी पूछता है, कुछ भी पूछता है, वही हम पढ़ाएंगे। तो लेकिन यहाँ से जो है reproduction in organism first chapter से बहुत कम पूछता है। तो चलिए करते हैं शुरू। सबसे पहले एक यहाँ पर देखते हैं, लिखा है रिप्रोडक्शन इन ऑर्गेनिज्म। और इससे पहले एक छोटा सा सवाल मैं आपको बता दूं, एक यहाँ भाई साहब जो है, इनका गुरुदेव का फोटो लगा हुआ है, इन्हें नमस्ते कर लेते हैं। इनका नाम है पंचानन महेश्वरी। तो भाई पंचानन महेश्वरी जो थे यार, ये इंडिया में फादर ऑफ प्लांट एम्ब्रियोलॉजी हैं। इंडिया कह रहा हूँ, ये फादर ऑफ प्लांट एम्ब्रियोलॉजी हैं। ये सवाल आपको पूछा जाएगा इनके नाम पर कि फादर ऑफ प्लांट एम्ब्रियोलॉजी कौन थे, तो आप बताओगे पंचानन महेश्वरी हैं। इन्होंने test tube fertilization of angiosperm किया था। ये सवाल भी आ जाता है कभी-कभी पे। अगर आपको फादर ऑफ एम्ब्रियोलॉजी पूछा जाए तो वो कार्ल अर्नेस्ट वॉन बियर है फादर ऑफ एम्ब्रियोलॉजी। और फादर ऑफ प्लांट एम्ब्रियोलॉजी में कंफ्यूज ना होना, क्योंकि इनका फोटो है तो इनसे सवाल बनना लाजमी है, ठीक है। बाकी ये थ्योरी थोड़ा बहुत पढ़ के देख लेना अगर कुछ मिल जाए तो। नेक्स्ट चलते हैं चैप्टर पर अपने, यहाँ शुरू करते हैं। यहाँ लिखा है each and every organism can live only for a certain period of time and the period from birth to the natural death of organism representing the life span. तो ये ध्यान रखना, अगर इस सवाल ये आएगा तो उस क्वेश्चन में आपको नेचुरल डेथ वर्ड ढूंढना है, वही ऑप्शन आपका सही होगा जिसमें नेचुरल डेथ मिलेगा। यानी नेचुरल डेथ बहुत ज़रूरी वर्ड है जो आना चाहिए ऑप्शन में, उसी को लाइफ स्पैन कहते हैं।
Life span of a few organism are given the figure 1.1। अगले पेज पर हम देखेंगे। Several other organisms are drawn for which you should find out their lifespans and write in the space provided. Examine the lifespan of organism represented in the figure 1.1. Isn't it both the interesting and intriguing to note that it may be as short as few days, as long as few thousands of years. Between these two extremes are the lifespan of most other living organism. ये कुछ नहीं है, यहाँ से पढ़ते हैं। You may note that life span, ये स्टेटमेंट NEET में आपको यहाँ से मिलेगा, not necessarily correlated with their sizes. तो ये क्वेश्चन है भाई, ये यहाँ से आपको मिलेगा, ये आपको NEET में स्टेटमेंट आएगा कि साइज छोटा होना, ये बड़ा होना, बड़ा साइज ज़्यादा उम्र होगी, छोटा साइज कम उम्र होगी, ऐसा नहीं होता। साइज पर लाइफ स्पैन डिपेंड नहीं करता। And the size of the crows and the parrot are not different, very different, yet their life span show a wide difference. ठीक है, पैरट की जो उम्र है वो बहुत ज़्यादा 140 साल तक है, कौवे की कम है। Similarly a mango tree has much shorter life span as compare to the peepal tree. दोनों एक जैसे होते हैं पर। And whatever be the life span, death of every individual organism is a certainty. No individual is immortal, कोई अमर नहीं है एक्सेप्ट सिंगल सेल ऑर्गेनिज्म। ये स्टेटमेंट आएगा यहाँ से। बैक्टीरिया या फिर सिंगल सेल अमीबा अमीबा जो होते हैं ये इमोर्टल होते हैं, क्योंकि यार यहाँ बैक्टीरिया की सेल डिवाइड करके दो बनाती है। ऐसा नहीं होता कि बैक्टीरिया मर जाता है फिर मरे हुए बैक्टीरिया के अंदर से कुछ नया निकलता है, ऐसा नहीं है। तो ये ध्यान रखना, एक बैक्टीरिया है वो डिवाइड करके दो बनाता है, तो इसलिए बैक्टीरिया को हम क्या कहते हैं, इमोर्टल कहते हैं, यानी सिंगल सेल जो है वो इमोर्टल होते हैं। फिर लिखा है given this reality have you ever wondered how vast number of plant and animal species have existed on earth for several thousands of year. There must be some process in living organism that ensure this continuity. यानी कि कह रहे हैं कि रिप्रोडक्शन ही वो चीज़ है जो पृथ्वी पर आपकी जाति का जो कंटिन्यूटी है उसको बनाए रखता है। आपकी स्पीसीज को पृथ्वी पर बनाए रखने के लिए रिप्रोडक्शन की आवश्यकता होती है। नेक्स्ट पेज पर कुछ पौधों की, जो ऑर्गेनिज्म की, जानवरों की, एनिमल्स की उम्र दी गई है, जिनकी नहीं दी गई है आप नोट कर लीजिएगा। हाथी लगभग 60, 65, 70 साल जीता है, ठीक है। रोज़ का प्लांट 5, 6, 7, 10 साल तक जीता है। कुत्ता 20 साल जीता है, पर 25 भी हो जाए किसी किसी की, तो 20 से 25 साल। बटरफ्लाई की दी हुई है, क्रो की दी है। बनाना ट्री लगभग 20 साल मान लीजिए आप, 20 से 25 साल मान लीजिए। क्रो है वो भी आपकी 20, ये कि काउ जो है वो आपकी 17, 18, 19, 20, 21, 22, तो मैक्सिमम 25 हो सकती है। फिर आपका क्रोकोडाइल 60 साल है, घोड़ा आपका 25, 30, ठीक है, गूगल करोगे तो कहीं 40 भी मिल जाएगा, तो 25 से 30 लगभग होती है। फ्रूट फ्लाई एक महीना जीती है। जो राइस का प्लांट है गेहूं का 5-6 महीने, 4 महीने, और टोर्टोइज जो है वो 100 टू 150 साल, और बनियन ट्री 200-300 साल तक जीता है। तो यार ये उम्र जो है आप इनको नोट कर लेना, इनमें से सवाल आ सकता है। यहाँ शुरू होती है डेफिनेशन रिप्रोडक्शन की। यहाँ लिखा है कि reproduction is defined as the biological process in which an organism give rise to young ones. तो जो एक ऑर्गेनिज्म जो है जो अपने जैसे नए बनाता है उसे हम क्या कहते हैं, उसे हम रिप्रोडक्शन कहते हैं, ठीक है, अपने जैसे नए बनाना।
एंड द <clears throat> इसमें वर्ड बहुत इंपॉर्टेंट है itself. The offspring grow mature, offspring grow करते हैं, मैच्योर होते हैं, बदले में नए ऑफस्प्रिंग बनाते हैं। Thus there is a cycle of birth, growth and death. Reproduction enable the continuity of the species generation after generation. तो रिप्रोडक्शन जो है वो आपकी जाति की जो स्थिरता है, आपकी पृथ्वी पर जाति की जो कंटिन्यूटी है उसको बनाए रखता है। मतलब रिप्रोडक्शन जो है उसी की वजह से आपकी जाति पृथ्वी पर लंबे समय तक बनी रहती है और आपकी जो संतान होती हैं फिर वो आगे संतान पैदा करती हैं, ये ऐसा चलता रहता है। आगे लिखा है कि reproduction enable the continuity of the species generation after generation and you will study this this chapter in later this. Next है there is a large diversity in the biological world and each organism has evolved its own mechanism to multiply and reproduce. The organism's habitat, its internal physiology and several other factors are collectively responsible for how it reproduces. Based on whether there is a participation of one organism or two in the process of reproduction, ये दो तरह का होता है। तो ये कह रहे हैं कि भाई जो एक सेक्सुअल रिप्रोडक्शन होता है, एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन में दो तरह, दो पेरेंट्स भाग लेते हैं, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में एक पेरेंट, दो पेरेंट, सॉरी, एसेक्सुअल में एक लेता है और सेक्सुअल में दो, कभी-कभी सेक्सुअल में एक भी लेता है, ऐसा भी है, पर नॉर्मल बात है ये, तो ये ध्यान रखना। यहाँ लिखा है कि when offspring is produced by a single parent, तो ये इंपॉर्टेंट नोट करना है यहाँ से ये वाला पॉइंट, विद और विदाउट, ये सवाल है जो बनेगा पेपर में आएगा, विद और without the involvement of gamete. बाबू ध्यान रखना है कि जो आपका गैमेट का फॉर्मेशन है वो हो सकता है एसेक्सुअल में भी हो जाए, पर गैमेट फ्यूज नहीं करेंगे। सेक्सुअल और एसेक्सुअल में ये अंतर है कि सेक्सुअल रिप्रोडक्शन के दौरान गैमेटिक फ्यूजन होता है, पर एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन के दौरान गैमेटिक फ्यूजन नहीं होता है। गैमेट बन जाए वो एक अलग बात है। तो ये विद और विदाउट ध्यान रखना, बच्चों को लगता है विदाउट ही होगा, विद तो नहीं होगा, पर ध्यान रखना ये आ सकता है। And the reproduction is asexual. When two parents opposite sex participate in the reproductive processes and also involve fusion of male and female gamete, it is called sexual reproduction. ठीक है, चलिए, तो इसमें मेन पॉइंट है फ्यूजन। नेक्स्ट है asexual reproduction. In this method a single individual parent is capable of producing offspring. तो सिंगल इंडिविजुअल जब एक संतान उत्पन्न करने में सक्षम होता है तो उसे हम कहते हैं asexual reproduction. As a result, the offspring that are produced are not only identical to one another but are also exact copies of their parents. Are these offspring likely to be genetically identical or different? तो भाई देखो ऐसा है, ए सेक्सुअल रिप्रोडक्शन से बनने वाली जो संतान होती हैं वो अपने माता-पिता के जेनेटिकली मॉर्फोलॉजिकली सिमिलर होती है। तो ऐसी संतान जो एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन से बनी होती है, जेनेटिकली मॉर्फोलॉजिकली सिमिलर होती हैं, उन्हें क्लोन कहते हैं। तो ये यहाँ ध्यान रखना, ऐसा सवाल आता है clone are morphologically and genetically similar to their parents. तो ये स्टेटमेंट है, ये ज़रूर ध्यान रखना, जेनेटिकली भी लिखना होता है उसमें और आपका मॉर्फोलॉजिकली भी लिखना होता है।
यहाँ दो फोटो दिए गए हैं। फोटो में आपको ये दिख रहा होगा ईस्ट, ईस्ट का फोटो जो है इसमें बाबू आपको देखना है ध्यान से कि ईस्ट के अंदर आपको बडिंग दिखाई गई है। तो जो ईस्ट की बडिंग है वो आपकी सिंगल सेल बडिंग है। कैसी बडिंग है? Single cell budding. तो सिंगल सेल बडिंग में बाबू ईस्ट की सेल से, ईस्ट आपको पता है एस्कोमाइसिटीज का मेंबर है, ये आपको पता होना चाहिए। ईस्ट का नाम है सैक्रोमाइसिस सेरेवेसी, ये बेकर्स ईस्ट है। इसके अंदर से जाइमेज एंजाइम बनता है और इसमें एक सेल में आउटग्रोथ निकलती है पहले, और फिर इसके अंदर जो है माइटोसिस होती है। माइटोसिस के बाद जो न्यूक्लियस है वो आपका उस आउटग्रोथ के अंदर चला जाएगा। Finally this single cell outgrowth detach from here to form the new yeast. वो यहाँ से अलग होकर के नए ईस्ट का निर्माण करती है। इस तरह यहाँ अमीबा में जो है सिंपल बाइनरी फिजन का फोटो दिखाया गया है। सिंपल बाइनरी फिजन में अमीबा में देखो एक बात ध्यान रखना, अमीबा के अंदर बाइनरी फिजन के लिए कोई प्लेन नहीं होता। यहाँ से डिवाइड कर सकता है, यहाँ से कर सकता है, यहाँ से कर सकता है, यहाँ से कर सकता है, कहीं से भी कर सकता है। पर एक इम्पोर्टेंट बात मैं आपको बताता चलूँ, ये जो अमीबा है इसके बिल्कुल मेम्ब्रेन जो है इसकी बाहर वाली, इसके नीचे आपको माइक्रो फिलामेंट मिलेंगे। क्या मिलेंगे? माइक्रो फिलामेंट का एक रिंग मिलेगा। और वो माइक्रो फिलामेंट का जो रिंग होता है वो इसको जो सूडोपोडिया जो इसके दिख रहे हैं आपको, इन सूडोपोडिया के फॉर्मेशन में मदद करता है, ठीक है। और वही जो है आपको जब यहाँ बाइनरी फिजन होता है उस टाइम पर जो कॉन्ट्रैक्शन हो रहा होता है उसमें मदद करता है। माइक्रोफिलामेंट के रिंग एक्टिन प्रोटीन के बने हुए होते हैं, उनकी बात मैं कर रहा हूँ। और ये अंदर हो रही है माइटोसिस। फाइनली क्या हो रही है? माइटोसिस। तो ये बाइनरी फिजन हुआ है जिसमें कि एक सेल डिवाइड होकर के किसी भी प्लेन से, अमीबा किसी भी प्लेन से डिवाइड करता है, ये ध्यान रखना, और दो बना देता है, ठीक है, ऐसा है। फिर यहाँ लिखा है, पढ़ते हैं आगे, लिखा है let us see how wide spread asexual reproduction is among different group of organism. Asexual reproduction is common among single cell organism and in plants and animals and with relatively simple organizations. इन ये स्टेटमेंट NEET में आएगा, यहाँ से इसे मार्क करो। NEET हो कोई भी एग्जाम हो, केवीएस वाले सुन लो भाई, पीजीटी दे रहे हैं जो, ये स्टेटमेंट आएगा यहाँ से। In Protista and Monera the organism और the parent cell divide into the to give rise to new individual. तो ये ध्यान रखना, प्रोटिस्टा में और मोनेरा में जो सिंगल सेल है बेटा, उनमें सेल डिवीजन ही मोड ऑफ रिप्रोडक्शन है। ये पूरा सवाल यहाँ से याद करना है, ऐसे पूछेंगे इनमें से किस ऑर्गेनिज्म के अंदर सेल डिवीजन ही मोड ऑफ रिप्रोडक्शन होता है। तो सेल डिवीजन ही मोड ऑफ रिप्रोडक्शन जो है वो आपका मोनेरा और प्रोटिस्टा में होता है। स्टेटमेंट है, याद कर लीजिए, आएगा, क्योंकि सिंगल सेल है तो सेल डिवीजन ही करेंगे, ठीक है, और डायरेक्ट सेल बनाएंगे तो वो क्या है, रिप्रोडक्शन भी हुआ और ग्रोथ भी उससे करते हैं। ये वाली बात ध्यान रखना।
फिर है नेक्स्ट अगले पेज पर कुछ फोटो बने हुए हैं। फोटो में हम देख सकते हैं पहले फोटो जो है ये जू स्पोर्स के बने हुए हैं। तो जू स्पोर मोटाइल होते हैं, जू स्पोर फ्लैजिलेटेड होते हैं, इनके ऊपर फ्लैजिला है, ठीक है। ये आपके कोनिडिया हैं, जो पेनिसिलियम दिखाया गया है यहाँ पर। पेनिसिलियम जो है वो आपका एस्कोमाइसिटीज़ का मेंबर है। ये जो स्टॉक है जिस पर ये लगे हुए हैं इसको कोनिडियोफोर कहते हैं। कोनिडियोफोर वो स्टॉक, वो माइसीलियम होता है जिस पर कोनिडिया लगे हैं। कोनिडिया जो है वो चेन में लगे हुए होते हैं, ये नॉन मोटाइल होते हैं, ठीक है। These are asexual spores of ascomycetes, ये ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट है एक फ़ोटो और बना है जो कि हाइड्रा का बना हुआ है। हाइड्रा में बड है, तो हाइड्रा की जो ये बड है ये मल्टी सेल्यूलर बड है और मल्टी सेलुलर बड बनती है, फिर इसे अलग हो जाती है और फिर एक नया हाइड्रा बन जाता है। एक ये फ़ोटो जो है ये जेम्यूल है, क्या है? जेम्यूल। तो एक बात ध्यान रखना, ऑल स्पॉन्जेस हैव जेम्यूल्स, सभी स्पॉन्ज जेम्यूल रखते हैं। और ये जेम्यूल के अंदर कुछ सेल्स होती हैं जो कि टोटीपोटेंट सेल होती हैं, इनको कहते हैं आर्कियोसाइट्स। और आर्कियोसाइट्स जो हैं ये कुछ भी बना देती हैं, मतलब ये नया नया स्पॉन्ज बनाती हैं। ये इसके बाहर जो है प्रोटीन का स्केलेटन है, स्पॉन्जिन प्रोटीन का बना हुआ स्केलेटन हो सकता है। ऊपर ये माउथ जैसा, इसको कहते हैं माइक्रोपाइल, और यहाँ से सेल्स बाहर निकलती हैं, they form a new, new sponge. और ये आपका एक एंडोजीनस बडिंग का एग्जाम्पल है। किसका? एंडोजीनस बडिंग। ये सवाल आता है कि एंडोजीनस बडिंग किस में देखने को मिलती है, तो आप बताओगे एंडोजीनस बडिंग जो है वो जेम्यूल में देखने को मिलती है। फिर यहाँ लिखा है कि many single cell organism reproduce by binary fission where a cell divide into two halves and each rapidly grow into an adult like amoeba and paramecium. तो यार यहाँ पैरामीशियम का नाम आ गया है, तो मुझे कुछ सवाल बताना पड़ेगा। जैसे कि मैंने यहाँ नोट किया है कि लॉन्गिट्यूडनल बाइनरी फिजन यूग्लिना में होता है, और एक एग्जांपल और डाल लो लेशमानिया, इन दोनों में आपका लॉन्गिट्यूडनल होता है। और जो ट्रांसवर्स बाइनरी फिजन है वो पैरामीशियम में होता है, क्योंकि नाम था पैरामीशियम का इसलिए सवाल बन सकता है। तो आप यहाँ से ये नोट करेंगे कि पैरामीशियम में जो है लॉन्गिट्यूडनल बाइनरी फिजन हो, सॉरी पैरामीशियम में ट्रांसवर्स बाइनरी फिजन होता है। पैरामीशियम में आपको पता है ए माइटोसिस होती है, जो मैक्रो न्यूक्लियस होता है उसमें, और माइक्रो न्यूक्लियस माइटोसिस करता है। रिप्रोडक्टिव न्यूक्लियस को माइक्रो न्यूक्लियस कहते हैं, और जो नॉन रिप्रोडक्टिव वेजिटेटिव न्यूक्लियस है वो मैक्रो न्यूक्लियस कहलाता है। ये वाली बातें भी पेपर में आ जाती हैं। लिखा है इन ईस्ट, तो पिछले पेज पर फोटो देखा था तो लिखा है in yeast the division is unequal. ये सवाल ध्यान रखना, अनइक्वल यानी कि जो आउटग्रोथ है वो छोटी बनी थी बड़ी सेल से। And small buds are produced.
That remain attached initially to the parent cell which eventually get separated and mature into the new yeast organ in cell. Budding हमने पढ़ लिया, पीछे बडिंग है ये। फिर यहाँ से एक नया सवाल शुरू होता है जो कि अमीबा को लेकर के है। तो अनफेवरेबल कंडीशन में अमीबा क्या करते हैं, अमीबा जो है पेरेंट सेल जो होती है वो अपने चारों तरफ एक वॉल बनाती है, एक सिस्ट का फॉर्मेशन करती है। उसके अंदर जो न्यूक्लियस होते हैं they will divide by repeatedly mitosis, again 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 again, bar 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 mitosis करते हैं। बहुत सारे न्यूक्लियस बन जाते हैं सिस्ट के अंदर। फिर सिस्ट जो है वो टूट जाती है, उसके अंदर से छोटे छोटे जो निकलते हैं बाहर उनको छोटे छोटे अमीबा बनाते हैं। तो इनको कहते हैं अमीबी, यानी स्पोर्ट्स जो हैं आपके पहले ही बनाते हैं सूडो स्पोर्ट्स, अंदर हम देखेंगे अभी पढ़ेंगे। तो स्पोर्ट्स बनते हैं अंदर, पहले स्पोर्ट्स जो है वो आपके फिर बाहर निकलते हैं, मल्टीपल फिजन से बनते हैं, फिर सिस्ट फटती है, इसे स्पोरुलेशन कहते हैं, और आपके नए अमीबा बाहर निकल जाते हैं। तो अंडर अनफेवरेबल कंडीशन में अमीबा ऐसा करता है कि अपने चारों तरफ सिस्ट बना लेता है और सिस्ट बनने को एनसिस्टेशन कहते हैं। तो ये सवाल यहाँ से कुछ पूछे जाएंगे। जैसे यहाँ लिखा गया है कि भाई आपका under unfavourable condition the amoeba withdraw its pseudopodia and secrete the three layered. ये सवाल आएगा कितनी लेयर की, पूछा जाएगा कितनी लेयर की, तो three layered hard covering of cyst around itself and this phenomenon is termed as encystation. इसे क्या कहते हैं, एनसिस्टेशन कहते हैं। When favourable conditions return the encysted amoeba divide by multiple fission. तो अनसिस्टेड अमीबा जो है वो ये सवाल आता है कि किससे डिवाइड करता है, आप बताओगे। अमीबा जो है वो मल्टीपल फिजन से डिवाइड करता है। मल्टीपल फिजन क्या होता है, पहले न्यूक्लियस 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 न्यूक्लियस, बार बार फ्री न्यूक्लियर डिवीजन चलता रहेगा। उसके बाद सभी न्यूक्लियस जो है वो थोड़ा थोड़ा साइटोप्लाज्म लेकर के अलग हो जाते हैं और फिर नई सेल बनाते हैं। इसे मल्टीपल फिजन कहते हैं। प्लाज्मोडियम जो आपका होता है मलेरियल पैरासाइट, उसमें भी आपको जब आपका साइजोगोनी होगी, प्लाज्मोडियम जो आपका मल-, मलेरियल पैरासाइट है उसके अंदर जब उसकी जो लीवर सेल है वहाँ पर साइजोगोनी होती है लीवर सेल में, तो वहाँ भी मल्टीपल फिजन होता है। और जो आपका स्पोरोगोनी होती है आरबीसी के अंदर, वहाँ भी आपका, अ, मल्टीपल फिजन होता है। तो सवाल आता है ये भी कभी-कभी कि प्लाज्मोडियम में या मल्टीपल फिजन कहाँ कहाँ होता है, तो साइजोगोनी के टाइम पर और स्पोरोगोनी के टाइम पर ये होता है। बाकी लाइफ साइकिल आगे आएगी तो पढ़ाएंगे। तो भाई यहाँ लिखा है कि and the produce the many minute amoeba pseudopodiospore, छोटे छोटे अमीबा बनते हैं उन्हें सूडोपोडियोस्पोर कहते हैं। फिर सिस्ट की वॉल फट जाती है और अमीबा जो है वो बाहर निकल जाते हैं, इसको हम कहते हैं स्पोरुलेशन। क्या कहते हैं? स्पोरुलेशन कहते हैं, ठीक है ना। तो ये सवाल बनते हैं, तीन लेयर जरूर ध्यान रखना, multiple fission, encystation, under unfavourable condition, ये पॉइंट नोट कर लेना। चलिए अगले पेज पर चलते हैं। यहाँ फिर से कुछ फोटो देखने को मिल रहे हैं, तो देखते हैं फोटो क्या है, फिर पढ़ेंगे बाद में, फोटो देखते हुए चलेंगे। तो ये फोटो जो है आपका पोटैटो का बना हुआ है रिप्रोडक्शन के लिए। पोटैटो आपको पता है एक अंडर फेवरेबल अनफेवरेबल कंडीशन में एक साल तक ऑर्गन ऑफ पेरेनेशन के तरह, ऑर्गन ऑफ पेरेनेशन यानी कि जो साल काट दे आराम से पड़ा हुआ डोरमेंट स्टेज में, उसकी तरह काम करता है। और ये पोटैटो का जो है इसको ट्यूबर कहते हैं। इसमें आपको दिख रहा होगा क्योंकि ये एक मॉडिफाइड स्टेम है। मॉडिफाइड स्टेम में आपको पता है नोड होती है, अंडरग्राउंड मॉडिफाइड स्टेम है ये। इसमें नोड्स होती हैं, नोड होंगी जहाँ पर आई लिखा है that is a node. Node से ब्रांच निकलती है, ब्रांच उगती है और एक नया प्लांट उग जाता है। तो ये एक पोटैटो का वो पार्ट आप ज़मीन में डाल सकते हैं जहाँ पर नोड होती है, वहाँ से नया प्लांट उगेगा। इसे ट्यूबर कहते हैं। क्या कहते हैं? ट्यूबर। तो सोलानम ट्यूबरोसम जो कि आपका पोटैटो है वो एक रिप्रोडक्टिव ऑर्गन हो सकता है, रिप्रोडक्टिव पार्ट है, वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन में काम आता है और ये ट्यूबर कहलाता है। बराबर में फोटो है एक और जो अदरक है, जिंजर इसे कहते हैं, हर तरफ से बढ़ रहा होता है। तो इसमें क्या होता है, ये एक एक्चुअल में आपका अंडरग्राउंड हॉरिजॉन्टल स्टेम है जो कि एक ऑर्गन ऑफ पेरेनेशन की तरह काम करता है। इसमें भी नोड्स होती हैं, ये भी अंडरग्राउंड स्टेम है, बट ये हॉरिजॉन्टली ब्रांचिंग करता हुआ ग्रो करता होता है। इसके ऊपर खास बात है, इसके ऊपर स्केली लीव्स मिलती हैं, पोटैटो में ऐसा नहीं होता। बर्ड्स होती हैं और राइजोइड्स भी निकले होते हैं, एडवेंटिशियस रूट्स निकली होती हैं जो कि न्यूट्रिशन के लिए होती हैं, और इसमें से फिर नया प्लांट उग जाता है। इसने क्या किया है, इसने अनफेवरेबल टाइम के लिए फूड स्टोर किया हुआ है बहुत सारा, जो कि आप चाय में डालकर पी जाते हैं, ऐसा है। जिंजिबर ऑफिसिनेलिस इसका बायोलॉजिकल नाम है, फैमिली है जिंजिबरेसी। तो ये सब तो नहीं पूछेंगे, फिर भी मैं बता देता हूँ। और ये ये ध्यान रखना कि अंडरग्राउंड स्टेम है and that have scaly leaves over there also, ये जरूर ध्यान रखना। नेक्स्ट है आपका एक और फोटो जिसमें कि एक बलबिल बनी हुई है, ये अगेव की बलबिल है। सवाल आता है अगेव की बलबिल क्या है, तो आपका आंसर होगा बलबिल ऑफ अगेव जो है वो फ्लोरल बर्ड होती है। क्या होती है? फ्लोरल बर्ड होती है, ठीक है, और ये रिप्रोडक्टिव ऑर्गन की तरह काम करती होती है। अगेव बल्बिल है अगेव, ये ध्यान रखना है ऐसा, ठीक है। नेक्स्ट है ब्रायोफिलम की लीफ। इसमें आपको एक चीज़ ध्यान रखनी है बाबू, इसकी जो मार्जिन होता है इसके मार्जिन पर आपको कुछ एडवेंटिशियस बर्ड्स मिलती हैं और वो एडवेंटिशियस बर्ड इस पत्ती के अंदर खूब सारा फूड जो है वो स्टोर रहता है, और वो जो है जब ये पत्ती ज़मीन पर गिरती है तो यहाँ मार्जिन से रूट्स निकलती है, जो मार्जिन से रूट्स निकलती हैं उनसे एक नए पौधे का निर्माण होता है, जो कि वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन बाय लीफ है, उसका एग्जाम्पल होगा ये ब्रायोफिलम की लीफ है। और ये ऐसा घरों में देखा भी जाता है, मेरे पास ये प्लांट था, मैंने देखा है ऐसे होता हुआ। तो इसमें एक मेन पॉइंट जो है ना वो मार्जिन है बस, बर्ड्स कहाँ होती हैं, मार्जिन पर होती है, ये ध्यान रखने की बात है, ठीक है ना। चलिए फिर आपको मिलेगा एक और प्लांट जो कि अंडरग्राउंड है, मतलब सॉरी अंडर वाटर है, एक्वेटिक प्लांट है, इकोर्निया है का प्लांट है ये, और इसमें एक हॉरिजॉन्टल ब्रांच निकलती है वाटर के अंदर, जिसमें कि इंटरनोड जो है वो शॉर्ट होती है, ज़्यादा लंबी नहीं होती, शॉर्ट इंटरनोड होती है और वो जो है जाती है बराबर में, वहाँ से नोड होती है, नोड से फिर नई रूट निकलती है और नया प्लांट बनता है। तो ये पानी के अंदर हो रहा होता है और ये ब्रांच जो निकली थी इसको हम ऑफसेट कहते हैं। ये एक रिप्रोडक्टिव ऑर्गन की तरह काम करता है, ठीक है। तो इसका एग्जाम्पल है इकोर्निया का। इकोर्निया में, पिस्टिया में, इनमें आपको ऑफसेट देखने को मिलेगा। एग्जाम्पल में इकोर्निया और पिस्टिया फोटो के नीचे लिखा भी है। फोटो के नीचे लिखा है वाटर हैसिंथ, तो वाटर हैसिंथ जो है भैया वो इकोर्निया क्रासिपस है। क्या नाम है इसका? इकोर्निया क्रासिपस, ठीक है ना। ये तो इसमें आपको ऑफसेट देखने को मिलता है। डायरेक्ट क्वेश्चन आएगा, इकोर्निया में पिस्टिया में क्या होता है रिप्रोडक्टिव ऑर्गन, तो वो ब्रांच होती है जो कि horizontal branch under water stem से निकलती होती है, उसे ऑफसेट कहते हैं। फिर आप ये ध्यान रखना बाबू, बल्बिल ऑफ अगेव, ठीक है, ये ब्रायोफिलम की पत्ती, आइज ऑफ पोटैटो नोड होती है, ऐसा। Members of the kingdom fungi and simple plants such as algae reproduce through special asexual reproductive structures, and the most common of these structure are zoospores that usually are microscopic motile structure. Other common asexual reproduction are conidia, penicillium देख लिया है, बर्ड्स में हाइड्रा में देख लिया, जेम्यूल स्पॉन्ज में, सभी स्पॉन्ज में जेम्यूल होता है। ये स्टेटमेंट आए तो सही कर देना। फिर ये कहानी लिखी है कि while in animals and other simple organism that the term asexual is used unambiguously in plant, the plant में एसेक्सुअल को वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन टर्म की तरह यूज किया जाता है। Reproduction is frequently use in plant. The unit of vegetative propagation क्या है? रनर है, तो रनर के लिए एक आधा एग्जाम्पल मैं डाल देता हूँ, आपको काम आएगा। जो ज़मीन पर रेंगता हुआ एक स्टेम होता है जिसमें कि चारों दिशाओं में बढ़ता है, इंटरनोड होती है लंबी, उनमें बराबर में नोड्स होती है, नोड से रूट निकलते हैं, नया प्लांट उग जाता है। तो रनर का एग्जाम्पल है आपका ग्रास या फिर दूब ग्रास और या फिर ऑक्सैलिस खट्टी बूटी, ये दो एग्जाम्पल रट लेना, याद कर लेना। फिर आपको यहाँ मिलेगा आपको राइजोम, आपने देखा है अभी, राइजोम का एग्जाम्पल नोट कर लो। एक और टर्मरिक में राइजोम मिलता है, बनाना, ठीक है ना बाबू, और एक आपने ऊपर देखा ही था जिंजर। सकर है, सकर में आपको मिल जाएगा मिंट, क्राइसेंथीमम, ठीक है। इसमें होता क्या है सकर में, सकर में अंडरग्राउंड स्टेम से एक हॉरिजॉन्टल ब्रांच निकलती है और फिर वो ऑब्लिकली ऊपर निकल के जाती है ज़मीन के बाहर और एक नया प्लांट बनाती है, ऐसा होता है, ठीक है। ऑब्लिक वर्ड ध्यान रखना, इलेवेंथ में आएगा तो मैं पढ़ाऊँगा वहाँ पे। ये सकर है। नेक्स्ट है ट्यूबर में पोटैटो होता है, ऑफसेट आपने देख लिया, इकोर्निया पिस्टिया में। बल्ब का यहाँ कुछ दिखा नहीं है तो बल्ब में आपको आएगा अनियन, ठीक है, अनियन जो है वो अंडरग्राउंड स्टेम है, उसमें पत्तियां होती हैं, इसके लिए फ्लैशी लीव्स होती हैं और एक जो है कंडेंस स्टेम पाया जाता है, तो वो बल्ब होता है जिसमें कि सारी पत्तियां जो है फूड रखती हैं और बाहर से कवर्ड होती हैं। अदरक लहसुन का पूछा जाए तो लहसुन जो है वो कंपाउंड बल्ब होता है, ऐसा पूछा नहीं जाएगा वैसे, ठीक है। चलिए, कंपाउंड बल्ब है गार्लिक, ठीक है। चलिए नेक्स्ट है, they are capable of giving rise to the new offspring, these structure are called vegetative propagules. इन सबको क्या कहते हैं? वेजिटेटिव प्रोपेग्यूल्स कहते हैं। नेक्स्ट है, obviously since the formation of the structure do not involve two parents, the process involved in is asexual in some organism. If the body breaks into distinct pieces, each fragment grow into an adult capable of producing offspring like hydra. तो हाइड्रा में आपको फ्रेगमेंटेशन देखने को मिलेगा, ठीक है ना, स्पायरोगायरा में भी मिलता है, है ना, ये याद कर लेना। फिर यहाँ कहानी है थोड़ी सी टेरर ऑफ बंगाल, इकोर्निया की कहानी है, इसे वाटर हाइसिंथ क्यों कहा जाता है। तो ये कह रहे हैं कि भाई you must have heard about the terror of Bengal और source scourge of water bodies, यानी जो लुटेरा होता है ऑक्सीजन को लूट लेता है। टेरर ऑफ बंगाल किसे कहते हैं? इकोर्निया को कहते हैं। This is nothing but the aquatic plant water hyacinth, which is one of the most, ये सवाल आता है भाई साहब पेपर में, one of the most invasive weed, ऐसा लिखा रहेगा तो आपका आंसर होगा Eichhornia. That found growing wherever the there standing water. फिर ये सवाल आएगा, चलते पानी में आप इसे कभी नहीं बताओगे, आप इसे स्टैंडिंग वाटर में बताओगे। It drain oxygen from the water which lead to the death of the fish. तो ये क्या करता है, पानी में से ऑक्सीजन को लूट लेता है और जो मछलियां हैं वो उसकी वजह से मर जाती हैं। You will learn this about chapter 13-14 में पढ़ेंगे। You may find it interesting to know that this plant was introduced in India because of its beautiful flower, mauve colour flowers, इसका 12th में आगे लिखा हुआ है, उसकी वजह से इंडिया में लाए थे, पर ये आजकल फैल गया है, इतना ज़्यादा फैल गया कि इसको हटाना भारी हो गया है, ये वाली बात है। Since it can propagate vegetatively at a phenomenal rate and spread all over the water body in a short period of time, it is very difficult to get rid of them. Next है, are you aware, तुम्हें पता है कि प्लांट कैसे ग्रोथ करते हैं, रिप्रोडक्शन एसेक्सुअल कैसे करते हैं। तो फिर से वही बात रिपीट है, पोटैटो में स्टेम है, sugar cane stem, banana stem, ginger भी स्टेम, डहेलिया भी स्टेम। तो ये सारे जो हैं, डहेलिया भी, डहेलिया भी स्टेम से कल्टिवेटेड होता है, ये ज़रूर ध्यान रखना, बाकी तो पता ही है। गन्ने में भी आप स्टेम का पार्ट लेते हैं, बनाना में भी, जिंजर में भी, लेकिन डहेलिया में भी स्टेम लेते हैं। यहाँ से ये मेन क्वेश्चन बनेगा, तो आप प्लीज़ इसको लर्न करना यहाँ से। Have you seen small plant emerging from the buds called eye or the potato tuber from the rhizomes of banana? तो पता है राइजोम्स ऑफ बनाना से नए प्लांट बनता है, जिंजर में भी ये बताना चाह रहे हैं सीधा सीधा कि बनाना में भी राइजोम होता है, underground stem. When you carefully try to determine the site of the origin of the new plantlet in the plant listed above, you will notice that they invariably arise from the node. तो यार ये जो इतने नाम ऊपर लिखे हैं ये सब जो है स्टेम का मॉडिफिकेशन होते हैं और स्टेम में नोड होती है, नोड से रूट बनती है। तो ये कह रहे हैं कि नया प्लांट जो है नोड से निकलता है, फाइनल बात ये है।
Present in the modified stem of these plant. When the node come in contact with a damp soil or water, they produce roots and new plants. Similarly, adventitious buds are arise. अब यहाँ सवाल है कि जो मार्जिन पर गड्ढे होते हैं, नोच होती हैं ब्रायोफिलम की लीफ में, वहाँ से एडवेंटिशियस बड्स निकलती हैं जिनसे नया प्लांट बनता है। This ability is fully exploited by gardeners and farmers for commercial propagation. एक एग्जाम्पल पत्तियों से रिप्रोडक्शन का एक और नोट कर लो यहाँ पर, एडिएंटम, एडिएंटम को वॉकिंग फर्न कहते हैं, ये सवाल है। पत्तियां बनती हैं, पत्ती जो है वो ज़मीन से अटैच होती है, फिर वहाँ नया प्लांट बनता है। इस तरह से ऐसा लगता है कि एडिएंटम आगे चल रहा है, जबकि वो आगे नहीं चल रहा होता, नया प्लांट बना रहा होता है, ऐसा है। It is interesting to note that asexual reproduction is the common method of reproduction in organisms that have relatively simple organization like algae and fungi, and that they shift to sexual reproduction. तो ये कह रहे हैं कि भाई जो एल्गी फंजाई होते हैं वो आपके asexual reproduction को छोड़ करके, अ, ये अनफेवरेबल कंडीशन के टाइम पर सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में क्यों चले जाते हैं। तो इसका आंसर थोड़ी देर बाद आगे दूंगा, आगे आएगा इसका आंसर कि जो लोअर जो आपके प्लांट हैं फंजाई हैं वो asexual reproduction से स्विच करके अनफेवरेबल कंडीशन के टाइम पर सेक्सुअल रिप्रोडक्शन के में कैसे चले जाते हैं, ऐसा कैसे करते हैं। Just before the onset of adverse conditions. Find out how sexual reproduction enable these organs to survive during unfavorable conditions. तो हम पता है कि हमें पता भी है और आगे बता भी देंगे। Why is sexual reproduction favored? And asexual as well as sexual modes of reproduction are exhibited by the higher plants. On the other hand, only sexual mode of reproduction is present in most of the animals. तो एनिमल जो है ज़्यादातर सेक्सुअल रिप्रोडक्शन से ही आपके ग्रो करते हैं और प्लांट जो है वो आपके एसेक्सुअल भी सेक्सुअल भी दोनों करते हैं, ठीक है ना। तो ये पहला पार्ट है आपका इस चैप्टर का, और एक और पार्ट मैं इसका बस बनाऊंगा, दो पार्ट में हम इसे ख़त्म कर लेंगे, ठीक है ना। एक तो एसेक्सुअल का और एक सेक्सुअल का पार्ट बनाऊंगा। इसके बाद हम 12th में सेकंड चैप्टर कंटिन्यू करेंगे और 11th में हम सेकंड चैप्टर कंटिन्यू करेंगे। तो मैं पूरी कोशिश करूंगा कि आपका जो सिलेबस है, मैंने ठान लिया है कि मेरे सब्सक्राइबर जो हैं वो 1 लाख हो जाएंगे 15 मार्च में, मुझे ऐसा लगता है। तो मैं मेहनत करूंगा उसके लिए बहुत ज़्यादा, मतलब मैंने मोटिवेशन लिया है इंटरनल के मैं अच्छा पढ़ाऊँगा, अच्छे से कराऊँगा, कवर कराऊँगा, कोर्स पूरा कराऊँगा। तो आप बने रहना चैनल के साथ में और सब्सक्राइबर बढ़ा दोगे तो मतलब अच्छा लगेगा, मोटिवेशन सा आ जाएगा काम करने का। मैंने 15 मार्च का टारगेट भी रखा हुआ है कि इतनी मेहनत करूँगा कि ऐसा हो जाएगा। तो उसके लिए मैंने बहुत सारे काम जितने भी थे सब कुछ बंद कर दिया है। फाइनली मैं बस यही करूँगा पूरे टाइम, बाकी कुछ नहीं करूँगा, ठीक है ना। बाकी जो मैं करता हूँ वो करता ही हूँ, थोड़ा बहुत कर लेता हूँ। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, और बने रहना चैनल के साथ अगर जुड़ गए हो तो, और नहीं जुड़े तो सब्सक्राइब कर लेना। जिन्होंने देख लिया वीडियो उनको मैं कह रहा हूँ थैंक यू सो मच पूरी देखने के लिए। Take care.